Friends, welcome to my channel civilian. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Sagging and Hogging क्या होता है और कैसे होता है। तो आइए फ्रेंड्स देखते हैं। फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जब कोई पॉइंट लोड बीम पे पड़ेगा तो जो बीम है वो डाउनवर्ड डाउनवर्ड डायरेक्शन में बेंड करेगा। जैसे यहाँ पे नीचे की ओर कर्व का फॉर्मेशन होगा और यहीं पे positive Bending Moment क्रिएट होगा। फ्रेंड्स, इसी Bending Moment को हम Sagging Bending Moment कहते हैं, इसी को हम Sagging कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स इस तरह का शेप फॉर्मेशन हो रहा है, आप देख रहे हैं, इसे ही हम Sagging कहते हैं। और Hogging क्या होता है फ्रेंड्स, जब बीम यहाँ से नीचे की ओर बेंड करेगा तो जो हमारा बीम है वो यहाँ से ऊपर की ओर उठने लगेगा। इस तरह से हमारा बीम ऊपर की ओर उठने लगेगा। तो और यहाँ पे निगेटिव Bending Moment क्रिएट होगा, इसे ही हम Hogging कहते हैं, Hogging Bending Moment. फ्रेंड्स, हम सिंपली, सिंपली यह जानेंगे कि, अ, जब लोड नीचे से पड़ेगा बीम के ऊपर, जैसे यहाँ से कोई लोड पड़ रहा है बीम के ऊपर, ये हमारा बीम है, इस पर कोई नीचे से लोड पड़ रहा है, तो जो हमारा, अ, बीम का शेप है वो इस टाइप के कर्व में चेंज हो जाएगा और यहाँ पे निगेटिव Bending Moment क्रिएट करेगा, निगेटिव Bending Moment. इसे ही हम Hogging मोमेंट भी कहते हैं, Hogging Bending Moment भी कहते हैं, Hogging Bending Moment. तो फ्रेंड्स, हम Hogging and Sagging को डिफाइन कैसे करेंगे? Hogging को डिफाइन कैसे करेंगे? A beam that curves upward in the middle, मतलब किसी बीम में अगर कर्व ऊपर की ओर बने ऐसे, तो ये हमारा Hogging हो गया। और Sagging क्या है? Sagging describes a beam that curves downward, जिसमें हमारा कर्व डाउनवर्ड डायरेक्शन में बनेगा फ्रेंड्स, एक बात मैं आपको और बता दूं कि Hogging and Sagging के कारण Beam Failure कैसे होता है, क्यों होता है। तो अगर यहाँ से कोई बीम पे लोड पड़ेगा, कोई पॉइंट लोड पड़ता है बीम के ऊपर, तो हमारा बीम नीचे की ओर बेंड करेगा और इस सेक्शन से, जो कि एक्स एक्स सेक्शन है, इस सेक्शन से बीम ब्रेक करने लगेगा, क्योंकि एक मोमेंट हमारा इस साइड होगा बीम का, एक बीम का मोमेंट इधर होगा, तो बीच से एक्स एक्स सेक्शन से बीम ब्रेक कर जाएगा और Sagging के कारण Beam Failure हो सकता है। अब Hogging के कारण कैसे हो सकता है? सेम है, अगर कोई पॉइंट लोड यहाँ से पड़ रहा है नीचे से, तो जो बीम का, ये जो बीम का सेंटर है, यहाँ से बीम में मूवमेंट होगा, एक इस साइड मूवमेंट होगा और एक इस साइड होगा, बीम दोनों साइड मूवमेंट करेगा और इसके सेंटर से बीम का जो सेंटर है यहाँ से बीम ब्रेक कर जाएगा। इसे हम ये कह सकते हैं कि Hogging के इस कारण से बीम ब्रेक हो सकता है, अरे सॉरी Beam Failure हो सकता है। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Okay, thank you friends.